So all right guys, welcome back everyone. उम्मीद करते हैं आप सब खुश होंगे। एंड यहाँ पे हम आज एक नई जर्नी शुरू करने वाले हैं। बेसिकली ये जर्नी है हमारी class 6th की इंग्लिश सब्जेक्ट की, राइट। आज से हम जो है स्टडी करने वाले हैं सिक्स्थ क्लास का, सिक्स्थ क्लास की इंग्लिश। तो ये वाली जो वीडियो है बेसिकली ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है, ठीक है ना। इसमें हम देखेंगे कि छठी क्लास की इंग्लिश कैसी होती है, ठीक है, एंड हम जो है यहाँ पे किस तरह से स्टडी करने वाले हैं और ये वाले वीडियोस आपको कहाँ पे मिलेंगे, राइट। ये चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं basically N C E R T English की, ठीक है ना। N C E R T English class छठी की जो है उसको हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। तो हम किस तरह से स्टडी करेंगे बेसिकली, जो ये वाली एन सी ई आर टी की बेसिकली जो इंग्लिश है ये तो आपको जो सी बी एस ई आपका है अब वहाँ पे जो है सेम आपका ये रहती है बुक्स, तो वहाँ पे ये काम आएंगी। जो N C E R T direct जो स्कूल इसको पढ़ाते हैं या प्राइवेट इंस्टीट्यूट जितने भी हैं, या इसके अलावा जो दूसरे स्टेट बोर्ड्स हैं उनके अंदर भी जहाँ से कोई चैप्टर्स जो है उन स्कूलों ने इंट्रोड्यूस करके रखे होते हैं अपनी बुक्स के अंदर, तो उनके लिए भी ये वाली जो बुक है ये काम आएगी। अब बात करते हैं छठी क्लास की इंग्लिश की। छठी क्लास की इंग्लिश आपको दिखती कैसी है बेसिकली, यहाँ पे जो छठी क्लास की इंग्लिश होती है इसकी दो बुक्स होती है। एक बुक्स ये वाली है जिसका नाम है हनी सकल, ठीक है। हनी सकल आपकी बुक है, मेन वाली बुक है जो छठी क्लास की, ठीक है ना। इसके अलावा देखेंगे आप दूसरी बुक है, दूसरी बुक ये वाली है, ठीक है, ये वाली है क्लास छठी की इंग्लिश की बुक। तो इंग्लिश की फर्स्ट थिंग फर्स्ट, क्लास छठी की इंग्लिश की ये दूसरी बुक है। पहली बुक आपने देखा हनी सकल, दूसरी बुक का क्या नाम है, A pact with the sun, ठीक है। तो ये दो बुक्स है, दो इंग्लिश दो इंग्लिशें होती हैं आपको छठी क्लास के अंदर। तो हम अब इनको पढ़ने कैसे वाले हैं, पढ़ेंगे हम इनको इस तरह से। सबसे पहले जो आपकी पहली बुक है ये हनी सकल, ठीक है ना। हनी सकल की हम वीडियोस बनाएंगे, तो आपको वीडियोस किस तरह से मिलेंगी, बेसिकली हमारी जो है हम प्ले लिस्ट एक क्रिएट करेंगे N C E R T class six, ठीक है ना। ई सबक जो है, ई सबक की जब आप चैनल पे जाएंगे वहां पे आपको प्ले लिस्ट मिलेगी और इसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा। तो प्ले लिस्ट के अंदर जो है सबसे पहली वीडियो हमारी कौन सी बन रही है, introduction to sixth class English, ठीक है ना। सिक्स्थ क्लास इंग्लिश ये पहली हमारी वीडियो है। सबसे ऊपर जब आप प्ले लिस्ट को ओपन करेंगे सबसे ऊपर आपको ये वाली वीडियो मिलेगी, राइट। इसके नीचे आपको कौन सी वीडियो मिलेगी, चैप्टर फर्स्ट की। चैप्टर फर्स्ट किसका, हनी सकल का चैप्टर फर्स्ट की आपको वीडियो मिलेगी, ठीक है ना। उसके बाद चैप्टर फर्स्ट की जो वीडियो होगी, मे बी चैप्टर फर्स्ट की जो हो चैप्टर बड़ा हो तो हम उसमें पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड करके वीडियो बनाते हैं। पार्ट वन होगा चैप्टर वन का, फिर चैप्टर वन का जो है पार्ट टू वीडियो हो सकती है। फिर उसके बाद आपकी जो एक्सरसाइज होती है, ठीक है ना, उसका हम जो है यहाँ पे वीडियो बनाएंगे। एक्सरसाइज जो है आपकी, जिस तरह से एक्सरसाइज का आपका पार्ट होता है कौन सा, ठीक है, working with text, working with text जो है उसकी वीडियोस जिस तरह से पार्ट थ्री आपको यहाँ पे मिलेगी चैप्टर फर्स्ट की वर्किंग विद टेक्स्ट। फिर उसके बाद क्या होता है आपका working with language, working with language इसकी वीडियो आपको मिलेगी पार्ट फोर्थ। इसके नीचे अगर राइटिंग होगा या कुछ और होगा उसकी वीडियोस आपको यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है ना। उसके बाद जो आपकी वीडियो आपको मिलेगी वो आपका इस चैप्टर के अंदर एक पोएम होती है, राइट। तो आपको यहाँ पे पोएम की वीडियो मिलेगी। सभी कंसेप्ट मैं क्लियर करता हूं। तो इस तरह आपका जो है पहले चैप्टर की वीडियोस आपको इस तरह से मिलेंगी, ठीक है ना। Then उसके बाद जो आपकी एट्थ वीडियो शुरू होगी इस पे लिखा होगा चैप्टर चैप्टर सेकंड, ठीक है ना। चैप्टर सेकंड के अंदर जो है इसका पार्ट फर्स्ट होगा, इसका पार्ट सेकंड होगा, ठीक है ना, जो भी होगा। चलिए यहाँ पे हम देखते हैं, ये पहले हनी सकल की जितने भी चैप्टर्स हैं, ये पहले हमारे यहाँ पे दस चैप्टर हैं, दस चैप्टर की टोटल वीडियोस बनेगी कंप्लीट एक्सरसाइजों के साथ। उसके बाद जो है हम वीडियोस प्लेलिस्ट के अंदर आपको नीचे जाएंगे तो नीचे आपको मिलेगी आपकी दूसरी बुक जो है A Pact with the Sun, ठीक है ना। उसके यहाँ पे जो है आपको वीडियोस यहाँ पे मिलेंगे इसी तरह से इस ऑर्डर में, ठीक है। चलिए थोड़ा अब हम यहाँ पे इतना बात कर चुके हैं तो देखते हैं हमारी हनी सकल बुक कैसी दिखती है और दूसरी बुक जो है, ठीक है ना, जो बुक सेकंड है सप्लीमेंट्री बुक जो है बेसिकली हमारी supplementary reader A Pact with the Sun, ये कैसी दिखती है, ठीक है। पहले हम हनी सकल बुक का बात करते हैं क्योंकि पहले हमें जो है इंपॉर्टेंटली इस बुक को हमें जो है इसकी एक्सरसाइजेस बड़ी होती है, इसको हमें इन डिटेल पढ़ना है, तो आते हैं नीचे, ठीक है। ये आपकी बुक है, ये आपकी बुक का कवर है, ठीक है ना। यहाँ पे ये है, ये नई बुक्स हैं दो हज़ार तेईस चौबीस की, ठीक है ना। इसमें रेशनलाइज्ड कंटेंट है, तो इस तरह से जो आपके पास बुक होगी वो आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। थोड़ा आते हैं नीचे बुक को देखेंगे, यहाँ पे फॉरवर्ड आपको लिखा हुआ है, राइट। एंड उसके बाद जो है आप नीचे आते हैं, ठीक है, नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, जहाँ पे rationalisation of content in the text books, ठीक है ना। ncert ने रिसेंटली किस तरह से जो है कुछ कौन से चैप्टर डिलीट किए हैं या ऐड किए हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस के अकॉर्डिंग, तो जहाँ पे आपको ये चीज़ यहाँ पे मिलती है, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का प्रेम्बल आपको देखने को मिलता है, राइट। तो नीचे आते हैं जहाँ पे बुक में बुक में और नीचे आएंगे जहाँ पे टेक्स्ट बुक डेवलपमेंट जो कमेटी है उसके आपको जहाँ पे नाम देखने को मिलते हैं, then acknowledgement आपको देखने को मिलती है, then उसके बाद आपके कंटेंट्स हैं, ठीक है ना। ये कंटेंट्स हैं बेसिकली आपको दिखाता है कि आपके चैप्टर्स कौन से हैं, ठीक है ना। तो यहाँ तक जो है बेसिकली ये वाला जो है हमने ऊपर देखा है, ऊपर वाले ये पहले पेजेस थे, इसके बाद ये वाले जो है आपको नीचे देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब पहले जो है आपको देखने को मिलेगा टीचर के लिए नोट यूनिट एक से यूनिट तीन तक के लिए, ठीक है ना। यूनिट एक से यूनिट तीन तक टीचर के लिए नोट आपको देखने को मिलेगा। फिर आपका पहला चैप्टर शुरू होता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ठीक है ना। हम चैप्टर्स को देख लेते हैं कि आपका चैप्टर कैसे होता है, ठीक है ना। देखिए यहां से ये आपको दिख रहा है, पहले एक तो आपको जो है चैप्टर मिलता है, ठीक है ना, और उसी चैप्टर के एंड में आपको एक पोएम दिखती है, ये वाली एक पोएम है और एक हर चैप्टर के साथ एक पोएम है। ये वाला जिस तरह आपका यूनिट सेकंड है, इसके अंदर जो है ये वाला प्रोज है और इसके साथ क्या है एक पोएम है, ठीक है ना। आ, इसके साथ ये वाली जो है आपको पोएम देखने को मिलेगी, ठीक है ना। इस तरह से ये वाला आपका चैप्टर है जहाँ पे आपको एक पोएम देखने को मिलेगी। तो पूरे आपके दस चैप्टर हैं। फिर आपका यूनिट चार से यूनिट आठ, यूनिट चार में भी आप देखें आपको दो दो चीजें देखने को मिलेगी। एक ये वाला ऊपर क्या देखने को मिल रहा है आपको प्रोज, उसके बाद नीचे क्या देखने को मिल रही है पोएम आपकी, ठीक है। तो इस तरह से आपके पूरे चैप्टर है हनी सकल बुक के। नीचे आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन पे, जरा हम एक चैप्टर को ओपन करेंगे, ठीक है ना। किसी भी एक चैप्टर को हम ओपन करते हैं, जरा उसको देखते हैं कि आपका चैप्टर कैसा होगा, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि हम जो है वीडियोस किस तरह से बनाने वाले हैं, किस तरह से आपको यहाँ पे वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। चलिए मैं एक चैप्टर ओपन कर लेता हूँ आपकी छठी क्लास का, ठीक है। मैं ओपन कर लेता हूँ आपका चैप्टर सेकंड, ठीक है। चलिए तो मैंने जो है चैप्टर सेकंड यहाँ पे ओपन कर रहा हूं मैं। Just wait a second and you will see on screen, ठीक है। This is just to tell you कि आपकी बुक कैसी है, ठीक है। ओके वेल, तो यहाँ पे है हमारा चैप्टर, दूसरा चैप्टर है, ठीक है ना। एंड ये वाला हमारा दूसरा चैप्टर है हनी सकल बुक का, ठीक है ना। पहले आपको क्या दे, दे रखा है, जहां पे आप देखेंगे जहां पे है आपको एक चैप्टर दे रखा है how the dog found himself a new master. ये चैप्टर है यूनिट टू का, ये चैप्टर है, ठीक है ना। हर यूनिट में दो दो आपको देखने को मिलते हैं, एक प्रोज देखने को मिलता है और एक पोएम देखने को मिलती है। तो ये पहला प्रोज का देखने को जैसे देखने को मिल रहा है, काफ़ी लंबा है। तो चूंकि ये लंबा होगा तो जिस तरह ये प्रोज है इसकी हम दो वीडियोस बनाएंगे। एक वीडियो सपोज करते हैं जहां तक बनाएंगे, एक उसके नीचे हम जहां तक बनाएंगे, ताकि वीडियो जो है आपकी चैप्टर की लंबी ना हो, ठीक है ना। एड आते हैं आते हैं आते हैं, नीचे आते हैं नीचे आते हैं, जहां पे आपका जो चैप्टर है क्लोज होता है, ठीक है ना। उसके बाद क्या है चैप्टर के अंदर आपका है वर्किंग विद the text, ठीक है ना। हमेशा वर्किंग विद the text जो होगी, जिस तरह से हमने जो है अगर चैप्टर टू की वीडियो बनाएंगे तो चैप्टर टू की पहले होगी पार्ट वन की वीडियो, ठीक है ना, जिसमें हम आधा प्रोज पढ़ेंगे। फिर चैप्टर टू का पार्ट टू होगा जिसके अंदर हम आधा और पढ़ेंगे। फिर उसके बाद है वर्किंग विद the text, तो इसके जो है working with text chapter two का होगा हमारा, ठीक है ना। इसके लिए हमेशा हम जो वर्किंग विद the text जो है इस पोर्शन के लिए हम यहाँ से जो है वर्किंग विद the text जब भी होगा इसके लिए हम हर चैप्टर की अलग वीडियो बनाएंगे। तो वर्किंग विद the text यहाँ तक है तो यहाँ तक हम जो है इसकी यहाँ से यहाँ तक एक अलग वीडियो मिलेगी आपको, यहाँ से यहाँ तक एक अलग वीडियो हम अपलोड करेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, उसके बाद है नीचे वर्किंग विद the language, ठीक है। वर्किंग विद the language आपके चैप्टर के अंदर है, ठीक है ना। तो वर्किंग विद the language जो है इसके लिए हम जो है अलग वीडियो बनाएंगे। यहाँ से जब working with with the language जो है कहाँ पे एंड होता है, जहाँ पे एंड जो है होता है, जहां तक जो है हम इसकी अलग वीडियो बनाएंगे। लेकिन जब कभी कभी अगर वर्किंग विद the language अगर कभी कभी छोटा होगा तो हम वर्किंग विद the language और स्पीकिंग या राइटिंग एंड स्पीकिंग जो है यहाँ पे इकट्ठा भी कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद ये जो आपकी पोएम होगी इस पोएम को हम जो है इसकी अलग वीडियो बनाएंगे और इसके साथ ही जो इसके क्वेश्चंस होंगे उसके साथ ही हम ये जो काइट पोएम है आपकी इसके लिए जो है हम अलग वीडियो बनाएंगे और इसके जो क्वेश्चन है, ठीक है ना, उसके जो है उसके भी उसके साथ बनाएंगे। तो हर चैप्टर में हम आपको दिखाएंगे कि इस चैप्टर में हम कितनी वीडियोस बना रहे हैं, क्या क्या जो है मिलेगा आपको पहले ही, ठीक है। तो इस तरह जो है जिस तरह से आपने honeysuckle का चैप्टर दूसरा देखा तो बाकी चैप्टर्स भी सभी जो है इसी तरह से दिखते हैं, ठीक है ना, जिसमें ऊपर जो है चैप्टर है पहले, फिर नीचे जो है आपका वर्किंग विद the text है, फिर वर्किंग विद the language है, फिर नीचे स्पीकिंग है, फिर इस तरह किसी में राइटिंग है किसी चैप्टर के अंदर, तो कुछ कुछ सेक्शंस हैं, तो सभी हम जो है यहाँ पे करेंगे। उसके बाद हम आते हैं आपकी सेकंड बुक पे। सेकंड बुक आपकी कौन सी है, A Pact with the Sun. A Pact with the Sun जो बुक है, ये वाली बुक जो है इसके अंदर जो है आपको चैप्टर्स देखने को मिलेंगे, I think सात चैप्टर्स है इसके अंदर, ठीक है ना। ये बुक भी एग्जैक्टली जो है वैसी ही दिखती है, जस्ट इसमें फ़र्क ये है कि honeysuckle के बुक के जो चैप्टर है उनकी एक्सरसाइजें बड़ी है, लेकिन जहाँ पे ये जो वाली बुक है A Pact with the Sun, इसकी एक्सरसाइजें आप देखेंगे बहुत छोटी एक्सरसाइजें होंगी, ठीक है ना। एक ही जो है यहाँ पे एक्सरसाइज का पोर्शन होता है। जिस तरह से honeysuckle के अंदर जो है language with the work, working with the text है, या वर्किंग विद the language है, या राइटिंग है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस हैं। लेकिन जहाँ पे जो है आप देखेंगे टोटल आपके सात चैप्टर्स हैं, यहाँ पे इन सात चैप्टर्स में जो है एक टेल ऑफ टू बर्ड्स जिस तरह से है, ये चैप्टर जो है छोटे छोटे चैप्टर्स हैं, ठीक है ना। एक चैप्टर दिया है उसके बाद जो है छोटी सी एक्सरसाइज दी है। तो सेकंड बुक के अंदर जो है एक्सरसाइज इतनी बड़ी नहीं होगी, लेकिन जो हमारी बुक फर्स्ट है, ठीक है ना, honeysuckle, इसकी जो एक्सरसाइजें हैं बड़ी हैं, उनके अंदर ग्रामर भी है एंड बाकी चीज़ें भी हैं, वो हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारी बनेगी वीडियोस। तो मेक श्योर आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े रहें। कहीं पे दिक्कत होगी आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं, हम उस चीज़ को इम्प्रूव करेंगे एंड इंश्योर करेंगे कि आपको चीज़ें समझ आए। तो उम्मीद करते हैं आप हमारे साथ जर्नी पे बने रहेंगे। अगर आप जर्नी पे बने रहे हैं बनेंगे हमारे साथ तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं एंड हम कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं हम अब चैप्टर फर्स्ट के साथ, ठीक है ना। honeysuckle बुक हम शुरू करेंगे, चैप्टर फर्स्ट की जो है हम वीडियोस अब बनाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then enjoy.